जय हिंद साथियों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे channel Suraj triple C Tyari में। और आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे ईमेल आईडी बनाना और साथ में ट्रिपल सी एग्जाम में इससे संबंधित जो भी क्वेश्चन आते हैं उनको भी कवर करेंगे। दोस्तों, ईमेल आईडी बनाने के लिए सबसे पहले ब्राउज़र की ज़रूरत होती है। तो इसके लिए सबसे पहले हम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे गूगल क्रोम ओपन है। यहाँ से हमने गूगल क्रोम ओपन कर लिया है। अब इसके बाद हम यहाँ से टाइप, यहाँ राइट साइड में जहाँ जीमेल लिखा हुआ है इस पर हम क्लिक करके भी अकाउंट बना सकते हैं। साथ में सर्च बॉक्स पे हम टाइप करेंगे जीमेल क्रिएट, टाइप करेंगे, एंटर करेंगे। फिर यहाँ पर पहली जो लिंक आपको दिख रही है क्रिएट ए जीमेल अकाउंट, इस पर क्लिक करेंगे। फिर इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा create an account, red colour से जहाँ पे दिख पा रहा है क्रिएट एन अकाउंट, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। और जब जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फर्स्ट आपको फर्स्ट नेम लास्ट नेम यानी ईमेल आईडी जिसे आप बनाना चाह रहे हैं तो फर्स्ट नेम जो भी होगा आपका अपना डाल दीजिएगा। जैसे हम यहाँ पर टाइप कर रहे हैं सूरज और लास्ट में टाइप करें कुमार। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यूज़र नेम। अब यूज़र नेम में यानी जो भी ईमेल आईडी आप बनाना चाह रहे हैं तो यहाँ पर टाइप करेंगे एट जी मेल डॉट कॉम जो आपका सर्वर नेम होता है, और साथ में जो फर्स्ट पार्ट होता है यूज़र नेम, तो यहाँ पर जो भी ईमेल आईडी आप बनाते हैं वो आपका शुरुआत का यूज़र नेम होता है और लास्ट का डोमेन नेम। जीमेल में जी का मतलब गूगल होता है, यानी गूगल अकाउंट बनना है। अब यूज़र नेम में हम यहाँ टाइप करते हैं ए बी सी, और अगर हम ईमेल आईडी बनाते समय अगर इसमें स्पेस कर देते हैं तो आपका करेक्ट ईमेल आईडी नहीं होती है, यानी कोई भी ईमेल एड्रेस होगा उसमें डबल डॉट और स्पेस का यूज़ नहीं करेंगे। जैसे ही स्पेस यूज़ करेंगे तो यहाँ पर लिख जाएगा सॉरी ओनली लेटर्स, यानी लेटर लिख सकते हैं और स्पेस डैश करके यूज नहीं कर सकते हैं, तो स्पेस कम कर देंगे और टाइप कर देंगे। अब जब हम अलग इसके यहाँ पासवर्ड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कह रहा है दैट यूज़र इज़ टेकन, यानी ये ए बी सी एक सौ पैंतालीस एट जी मेल डॉट कॉम इस तरह की ईमेल आई डी बन चुकी है। अब नीचे जो अवेलेबल है इसको आप बना सकते हो, तो आप चाहे ए बी सी जीरो अठहत्तर वाला ले लीजिए या तो आप अपनी खुद न्यू ईमेल यहाँ पे यूज़र नेम टाइप कर लीजिए। जैसे कि हमने टाइप कर लिया S K Y Deva one two three, ये यूज़र नेम बन गया आपका और एट जी मेल डॉट कॉम आपका वो डोमेन नेम हो गया। पासवर्ड जो आपको बनाना रहता है, शुरुआत का फर्स्ट लेटर कैपिटल लिखते हैं और फिर स्मॉल लेटर और किस कोई एक सिंबल एट या हैश यूज़ करते हैं। यहाँ पर S K Y Deva one two three आपका यूज़र नेम है और जो शेष जी मेल डॉट कॉम है ये आपका डोमेन नेम है। जी मेल डॉट कॉम के अनुसार स्थान पर एट याहू डॉट कॉम भी हो सकता है, एट हॉटमेल डॉट कॉम भी हो सकता है। इस तरह से कई आपके डोमेन नेम होते हैं। यहाँ पर हम जी मेल डॉट कॉम की केवल बात कर रहे हैं। ऐट जो है आपको यूज़र नेम और डोमेन नेम को सेपरेट करता है। अब पासवर्ड बनाते, बनाने के लिए हमने बताया है कि use eight or more character, यानी मिनिमम एट कैरेक्टर का पासवर्ड होना चाहिए जिसमें एक, एक लेटर कैपिटल हो, स्मॉल हो। अब यहाँ पर पासवर्ड डाल टाइप करने के बाद मोबाइल नंबर डालेंगे, फिर नेट <coughs> नेक्स्ट करेंगे। तो यहाँ पर जब नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर आपका वेरिफिकेशन कोड आता है छः अंक का। वो मोबाइल में जो भी नंबर आपका पड़ा हुआ है उस पर यहाँ पे छः अंक का यूजर जो आपका वेरिफिकेशन कोड टाइप कर देंगे और वेरीफाई कर देंगे और आपकी ईमेल आईडी बन जाएगी। आप सभी लोग एक बार ज़रूर ट्राई करेंगे क्योंकि ट्रिपल सी एग्जाम में इससे संबंधित भी क्वेश्चन आते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और अच्छे से इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Thank you. जय हिंद साथियों, नमस्कार।